वेल्कम गाइस टू आचांग क्रेजी फॉर बॉलिवूड मैं शुभागनी आपके सामने हाजर हूँ आज की टॉप टेन हेडलाइन्स लेकर तो चलिए शुरू करते हैं आज की बॉलिवूड खबरों का सिलसिला शारू खान की जवान का रिलीज डेट चेंज हो गया है बताया जा रहा है कि दो जून से डेट बदल कर 25 अगस्त कर दिया गया है दरसल फिल्म के वीएफेक्स के काम में उमीद से जादा समय लग रहा है टीम ने फैसला लिया है कि बुरे वीएफेक्स से अच्छा ये है कि व अच्छे कुमार स्टालर बड़े मिया छोटे मिया की रिलीज डेट अब सामने आ गई है दरसल फिल्म को बड़े लेवल पर यूरोप एंड यूएई में रियल लोकेशन्स पर शूट किया जा रहा है और एगले साथ दिनों में पूरा होने की उमीद है बड़े मिया छोट 24 की बड़े रिलीज के लिए अब तयार है ऐसे में बताया जा रहा है कि बड़े मिया छोटे मिया की रिलीज डेट को अपरेल में तैय कर दिया गया है क्योंकि फिल्म एद के मौके पर रखी गई और एद नेक्स येर 10 से अपरेल या फिर 11 अपरेल में से किसी एक डेट को बड़ेगी नमबर 3 शारुक खान 8 मई से सल्मान खान की टाइगर 3 में अपने मोस्ट अवेटेड कैमियों की शूटिंग के लिए तयार है सल्मान और शारुक के इस सिक्विंस को 8 से 10 दिनों तक जेल के सेट पर शूट किया जाएगा शारुक खान 8 दिन तक इसका हिस्सा र गया है इस सेट को तयार करने में वायरेफ को 45 दिन से ज्यादा का वक्त लगा है नमबर 4 ऑल टाइम ग्लोबल ब्लॉक बस्तर शारुक खान स्टार पठान 12 मही को कुछ देरी के बाद आखिरकार बांगलादेश में रिलीज होगी 1971 के बाद रिलीज होने वाली शारुक की य यह हिस्ट्री भी क्रियेट कर दिया है बता दें कि यश्राज फेल्म्स की पठान एक हिस्टोरिकल आल टाइम ब्लॉक बस्तर फेल्म है यह वर्ल्ड वाइट बॉक्स ऑफिस पर एक हजार पच्पन करोड से अधी की कमाई कर चुकी है नमबर 5 शारुक खान के फेल्म जवा के रखा गया है और सनी देओल के फेल्म गदर टू भी 11 को ही रिलीज होने वाली है ऐसे में अगस्त में महा मुकाबला होने वाला है नमबर 6 विक्की कॉशल और सारा अली खान की फेल्म जरा हटके जरा बचके जून में रिलीज हो सकती है क्योंकि लेटेस्ट रेपोर्ट क की फेल्म एमस धोनी दोबारा से थीएटर में रिलीज होने जा रही है दरअसल हाले में स्टार स्टूडियो ने एक ओफीशल एलान किया है जिसमें सुशान सिंग राजपुत स्टार फेल्म एमस धोनी द अंटाइटल स्टोरी को एक बर फिर से बड़े पर रिलीज किये ज नमबर एट 21 अपरेल को रिलीज हुई सलमान खान की फेल्म किसी का भाई किसी की जान ने अब थीएटर में 14 दिनों को सफर पूरा कर लिया है किसी का भाई किसी की जान ने गुरुवार को डोमेस्टिक बॉक्स ऑफिस पर लगभग 1.10 करोड का नेट कलेक्शन किया है इसक जानी की पांच मई को थीएटर्स में रिलीज हो गई है फेल्म दा केरला स्टोरी तीन लड़कियों की कहानी है जिनकी लाइफ आएस आई के लिए काम करने वाले भारतिय मुस्लमानों के हाथों बरबाद हो गई है फेल्म में लव जिहाद के एंगल को भी भुनाया गया है जहां मुस्लिम लड़के दो लड़कियों को इसलाम अपनाने और अपने परिवारों को छोड़ने के लिए मजबूर करते हैं नंबर टैन अटल बिहारी वाजवाजपई के करदार में धल गए पंकच तिरपाथी जी हां फिल्म मैं अटल हूं की शूटिंग का एलान अब कर दिया गया है दरएसल खबर है कि अब जॉल्दे ही मैं अटल की शूटिंग शुरू होने वाली है बता दें कि मैं अटल हूं का एहलान बीते साल 28 जुन को किया गया था फिल्म का डारेक्शन रवी जाधव कर रहे हैं जो अपने काम के लिए नैशनल आवार्ड भी जीत चुके हैं बॉलिवूद की लेटेस्ट न्यूस, गॉसिप, फिल्म रिव्यूस, सॉंग रिव्यूस के लिए, सब्सक्राइब करें हमारे चानल क्रेजी फॉर बॉलिवूद को And yes, don't forget to press the bell icon ताकि हमारे चानल पे आई कोई भी नई information आप बिलकुल भी मिसना कर पाएं